डिजिटल इंडिया नाम बड़ा बढ़िया लगता है सुनके कानों को बढ़ा अच्छा चा लगता है डिजिटल इंडिया एक नया असा शब्द लोगों के लिए और इसके लिए भाजपा सरकार वर्तमान मोधी सरकार इसका बजट है साड़े चार लाख करोड़ साड़े चार लाख करोड़ के बजट से डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट को ये सरकार पूरा करना चाहती है लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनको हमें ध्यान में रखना चाहिए कि इन साड़े चार लाख करोड़ रुपे को जो सरकार लगा रही है कितने लोगों को र इंडिया से और यह जो डिजिटल इंडिया है अगर इसमें इतना पैसे लगाया जा रहा है इस पैसे में से एक हिस्सा भी अगर इसका मैं कहूं कि अगर चौथा हिस्सा भी देश के किसानों और मज़़ूरों गरुबों का हालात के लिए अगर लगा दिया जाता तो वो कहीं ज़्यादा बड़िया होता और डिजिटल इंडिया के लिए आपको इंटरनेट की सुविधा चाहिए आपके जो साड़े छे लाग के लगबाग देश में गाओं हैं उन साड़े छे लाग गाओं में से साड़े पांच लाग गाओं में बेंक की सुविधा नहीं है न जिसमें नीदरलेंड इत्यादी हैं उनमें 42 से लेके 44 MBPS की स्पीड है 4G पर आपके 4G लागू हो गया लेकिन उसके बाब जूद भी 6-7 MBPS की आपके स्पीड है कैसे डिजिटल इंडिया करेंगे और डिजिटल इंडिया के बाद में जिस तरह का साइबर क्राइम बढ़ेगा उसको रोकने के लिए आपके पास पूरा मेकनिस्म नहीं है और डिजिटल इंडिया बनाने से पहले जो देश के शहर हैं जिनमें गंदगी कामबार है जो अंधिरे में डूबे हुए गाउं हैं जो बेरोजगारी में डूबे हुए नौजवान हैं पहलो उनकी तरफ सोचे अगर उनको रोजगार मिल जाए तो मैं समस्ता हूँ इस डिजिटल अपने आप ही हो जाएगा अगर उन लोगों को रोजी रोटी मिल जाए तो अपने आप ही डिजिटल बना लेंगे सरकार को करने की जरूत नहीं है लेकिन सरकार जो भी काम करती है उसके पीछे केवल और केवल जो बड़े उद्योग पती हैं उनको लाभ पहुँचाने की सरकार की नियत है जिसे अडानी हैं जिसे अमबानी है ये सारे की सारे digital इंडिया बनेगा तो internet की facility ये mobile की facility ये सारे अडानी अमबानी जैसे ही लोग तो उसमें काम करेंगे तो जितना भी रोजगार होगा उन्हीं को तो जाएगा किसी और को तो जाएगा नहीं जितना भी पैसा होगा उनके खाते में जाएगा किसी और के खाते में तो जाएगा नहीं तो डिजिटल इंडिया से अगर हमें रोजगार नहीं मिलता डिजिटल इंडिया से अगर देश की हालत नहीं सुधरती हमारी जो महिलाएं हैं उनको सुरक्षा नहीं मिलती तो ऐसे डिजिटल इंडिया के हम लोग करेंगे क्या मेरा बहुत इसपस्ट शब्दों में कहना है और मैं जंता के सामने ये सवाल रगता हूँ कि क्या हमें डिजिटल इंडिया चाहिए या हमें रोजगार देने वाला इंडिया चाहिए महिलाओं की सुरक्षा वाला इंडिया चाहिए हमें किसान को खुशाल देखने वाला इंडिया चाहिए हमें गंदगी से मुक्त शहर और गाउं वाला इंडिया चाहिए हमें अधेरे से मुक्त गाओं, शहर और घर ऐसा इंडिया चाहिए हमें ऐसा इंडिया चाहिए डिजिटल जब होगा होता रहेगा अभी हमेशा दूस की जरूरत नहीं है हमें रोजगार की, सुरक्षा की और सिक्षा की जरूरत है तो मैं आप से भी पूछना चाहता हूँ अगर आपको डिजिटल इंडिया चाहिए तो निश्यतुप से भाजबा के साथ हो और अगर आपको डिजिटल इंडिया नहीं रोजगार चाहिए सिक्षा चाहिए तो आपको आने वाले 2019 के चिनाव में इसका सबक भारतिय जंता पार्टी की सरकार को सिखाना पड़ेगा क्यों साथ हो चाहिए डिजिटल इंडिया अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आपके सबसे पहले